Hello students, welcome you all on CSE subject wise. हमारा नेक्स्ट पीडीए है बच्चे, सपोज करो हमारी लैंग्वेज है L is equal to A की पावर m plus n, B की पावर m, C की power n, where m comma n is greater than equal to 1। अगर मैं जीरो करूंगा तो बच्चे इसका जब DFA कंस्ट्रक्ट करेंगे तो वो सिर्फ और सिर्फ फाइनल स्टेट मेथड से ही होगा, एम्प्टी स्टैक मेथड से नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि बच्चे प्रीफिक्स प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं करेगा। तो लैंग्वेज है बच्चे ए की पावर m plus n, B की पावर m, C की power n। It means number of A कितने होने चाहिए बच्चे, जितने number of B plus number of C हो, राइट। तो अब कैसे हो सकता है बच्चे, हमारी लैंग्वेज में कौन कौन सी स्ट्रिंग बिलोंग कर सकती है। सपोज करो बच्चे ट्रिपल ए है, मान लो हमारे पास ट्रिपल ए है, उस केस में वन बी टू सी हो सकते हैं। Number of A is equal to number of B plus number of C. Number of A 3 है तो number of B plus number of C भी 3 होनी चाहिए। अब इनमें बी और सी कितने भी हो सकते हैं बच्चे, बी कम हो सकता है, सी ज़्यादा हो सकता है, सी कम हो सकता है, बी ज़्यादा हो सकता है, या दोनों इक्वल हो सकते हैं। या फिर ये स्ट्रिंग भी वैलिड है बच्चे, डबल टाइम बी और single C, right. But condition क्या है, पहले ए आए फिर बी आए और फिर सी आए, राइट। तो सबसे पहले जब भी हमें कंपैरिजन करना है बच्चे, कंपैरिजन क्या है, अगर मैं ये लिखूं बच्चे कंपैरिजन, इस लैंग्वेज को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कंपैरिजन को चेक करने के लिए, ए की पावर m, बी की पावर n, सी की power k, such that m is equal to n plus k, right. ये लैंग्वेज सेम है बच्चे। अब हमें क्या करना है, क्योंकि ए नंबर ऑफ ए को कंपेयर, कंपेयर करना है number of B plus number of C से, राइट। तो ए को मैं क्या करूंगा बच्चे, स्टैक में होल्ड करूंगा। कैसे, अगर हम लॉजिक की बात करें, सपोज करो बच्चे एक स्ट्रिंग है हमारे पास triple A single B double C end of the string dollar. तो जितना भी ए आए, आपने क्या किया बच्चे, जितना भी ए आए, इनिशियल जेड नोट है हमारे स्टैक में, ए को आपने स्टैक में पुश करवा दिया। अब जैसे ही, क्योंकि बच्चे number of A is equal to number of B plus number of C है, तो जैसे ही बी आए उस time top of the stack क्या होगा, ए होगा, आप ए को पॉप कर दो। कोई और बी आता है तो top of the stack A ही होगा। सी आए पॉप करो, सी आए पॉप करो बच्चे, डॉलर ऑन जेड नोट होना चाहिए कुछ, अगर ए हुआ तो नंबर ऑफ ए ग्रेटर है बच्चे, ये ध्यान रखना, राइट। तो अब हमारा लॉजिक क्या कहता है कि बच्चे अगर ए आए तो स्टैक में पुश करवा दो, बी आए तो ए को पॉप करो, सी आए तो भी ए को पॉप करो। तो इस केस में हमारा लॉजिक क्या कहता है, ए सबसे पहले A on Z naught, stack में जेड नोट था बच्चे, हमारे पास इनपुट ए आया तो आपने इस ए को स्टैक में पुश ऑपरेशन परफॉर्म किया, A Z naught, right. Next बच्चे अभी इनपुट सेकंड ए आया, उस time top of the stack हमारा ये सिंगल ए था, A on A that is double A, A पे ए को पुश करवा दिया। नेक्स्ट बच्चे अब ये ए ऑलरेडी स्टैक में पुश हो चुका है, थर्ड ए आया, सेकंड ए बच्चे स्टैक में था, it means A on A again push operation perform किया तो आपने ये थर्ड ए को भी पुश करवा दिया। अभी आपके सामने क्या आया बच्चे, बी, तो टॉप ऑफ द स्टैक क्या है, ए है। इट मीन्स अगर बी आए उस टाइम पे top of the stack A है तो आपको पॉप करना है, काउंटिंग स्टार्ट हो गई है बच्चे अब यहाँ पे बी आए। अब हो सकता है बच्चे बी और भी आ सकते हैं, हमारे केस में यहाँ सिंगल भी आ रहा है, बट ऐसा हो सकता है कि और भी बी आए, बट उस time top of the stack हमेशा क्या रहेगा, ए ही होगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ ए को हमने स्टैक में पुश की है। It means B on A pop कर दो। अब बच्चे क्या आया, सी आया, सी आया तो सी ऑन अभी भी स्टैक में क्या रहेगा बच्चे, ए ही रहेगा, क्योंकि ए के साथ काउंटिंग करनी है, पॉप करो। उसके बाद बच्चे सी और भी बहुत सारे आ सकते हैं, पॉप करो। लास्ट में हमेशा क्या आएगा बच्चे, डॉलर ऑन जेड नॉट, तो जेड नॉट को भी पॉप करो तो empty state, empty state method से बच्चे, एम्प्टी स्टैक मेथड से ये एक्सेप्टेंस हो जाएगी। कैसे बच्चे, मान लो आपके पास फोर ए हैं, four A double B double C, right. तो अब क्या, क्या हो सकता है बच्चे, अगर हमारे पास, अगर हमारे पास एक चीज़ और समझने की बात है बच्चे कि हमने इस सी को नेक्स्ट स्टेट पे क्यों लेके गए, इसी स्टेट पे क्यों नहीं किया, इसका भी रीज़न देखेंगे। State number one, state number two, state number three, right. Four A आए बच्चे, A on Z naught, A on A stack में पुश ऑपरेशन परफॉर्म किया है, तो मेरा स्टैक का अभी तक स्ट्रक्चर क्या है, राइट। अब बच्चे बी आया, B on A, B on A आपने पॉप किया तो ये पॉप हो गया। Next B on A again pop हुआ, नेक्स्ट सी ऑन ए ये भी पॉप हुआ, नेक्स्ट बच्चे सी ऑन ए ये भी पॉप हुआ इस ट्रांजिशन से, नेक्स्ट डॉलर था डॉलर ऑन जेड नॉट ये भी पॉप हो चुका है। बट अगर आप ये सी को बच्चे यहाँ नहीं लेके जाते हो तो प्रॉब्लम क्या आ जाएगी, अगर न्यू स्टेट पे नहीं लेके जाते हो तो। देखो बच्चे इस केस में क्या होगा, तो ये हमारा फाइनल बन चुका है। हम अब एरर देख रहे हैं कि अगर हम इस सी ऑन ए को पॉप करके नेक्स्ट स्टेट पे नहीं जाएं तो इशू क्या आ सकते हैं हमारे साथ। तो इस केस में बच्चे A on Z naught, A Z naught, A on A, double A. अब ध्यान से देखना बच्चे, अगर आ गया हमारे पास बी ऑन ए तो आपने पॉप किया, और भी बहुत सारे बी आ सकते हैं, आपने क्या किया, बी ऑन ए पॉप किया, बी के बाद बच्चे सी भी आ सकता है, बट उस टाइम अगेन स्टैक में तो क्या है, ए ही है। सी ऑन ए पॉप किया, dollar on Z naught pop किया। तो इससे क्या प्रॉब्लम होगा बच्चे, सपोज करो आपकी एक स्ट्रिंग है four times A B C B C dollar, right. तो ये स्ट्रिंग भी एक्सेप्ट हो जाएगी जो कि एक इनवैलिड स्ट्रिंग है आपकी लैंग्वेज की। कैसे बच्चे, जब भी ए आए अपने स्टैक में पुश ऑपरेशन परफॉर्म किया, अब देखो B on A, B on A आपको क्या करना है, पॉप, आपने पॉप किया। Next C on A, B on A pop करने के बाद स्टेट नंबर टू पे चले गए, सी ऑन ए आपने ए को पॉप किया। नेक्स्ट बी ऑन ए, अभी स्टेट नंबर टू पे हो, B on A, B on A pop किया। Next C on A again pop किया, dollar on Z naught again pop किया। इट मीन्स ये स्ट्रिंग भी स्टैक को एम्प्टी कर रही है जो कि एक इनवैलिड स्ट्रिंग है आपकी लैंग्वेज की। बट हमारी कंडीशन क्या है बच्चे, बी के बाद में सी आना चाहिए, बट सी के बाद में बी नहीं आना चाहिए, इसीलिए हमने स्टेट को चेंज किया है, राइट। तो ये पुश डाउन ऑटोमेटा राइट है बच्चे। तो हमने क्या किया, ए को स्टैक में पुश करवाया, बी आया तो बच्चे पॉप किया ए को, सी आया फिर भी पॉप किया। मिलते हैं बच्चे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.